बूर्णिंग ओल आफ यू आज हम हिंदी का काम करें हैं हमारी फर्स्ट पोयम है बादल दानी जिसके रचैता है बाबुलाल शर्मा आएए रीड करते हैं चम चम की बिजली रानी उठी गगन में घटा सुहानी बादल दानी बादल दानी खूप जमा जम बरसो पानी ये कह रहे हैं बिजली भी आसमान में चम कर रही है घटा भी बादल भी चा गए है और पानी बादलों को पानी बरसाने के लिए कह रहे हैं प्यासी चिडिया प्यासी गईया खाली है सब ताल सलया सूखे घाट पड़ी है नईया हुई मचलियों को हैरानी बादल दानी बादल दानी ये कह रहे हैं कि चिडिया भी प्यासी है गईया को भी प्यास लगी है ताल तलाब सब सूख गए है घाट भी सूखे हुए है उसमे नाव भी नहीं है, मच्छियों को यह देखकर हरानी हो रही है बात और वो बादलों को बुला रही है सागर भर-भर जल लाते गाम गाम में रस बर्साते सब जीवों की प्यास बुझाते धरती हो जाती है धानी बादल दानी बादल दानी बातलों को कहते हैं भी सागर सागरों से बल सागर भर भर कर लाते हैं गाउं में रस बरसाते हैं और सब जीवों की प्यास बुजाते हैं और धर्ती भी धान से भर जाती है फसल धान की खेत तो महके धान की फसल से खेत महक उठे हैं रहा घाट हर्याली लहके सब जंगे हर्याली है मन किसान का गायच है किसान का मन किसान मन ही मन खुश हो रहा है देख मेडो तक पानी भरा हुआ देखकर किसान भी मन ही मन खुश हो रहा है बादल दानी खूब जमा जम बरसो पानी इस कविता को सभी ने अच्छे से घर में पढ़ना है दो तीन बार अच्छे से रीड करना ताकि आपको अच्छे से ये लर्न हो जाए इसी हमने रीड भी करनी है और लर्न भी करनी है शब्दर्थ है वो मैं आपको राइट करवा रही हूँ वो आप लर्न भी करोगे और राइट भी करोगे